आज हम लोग करने वाले भुज मूवी का रिव्यू जो की डिजनी प्लस होट स्टार की तरफ से रिलीस हो चुकी है और ये मूवी में अजे देवगन ने सच में इतना बहतरीन काम किया है कि आज उन्होंने कईयों के दिल जीत लिए अपनी एक्टिंग दिखा करके और उन्ह आपसे छोटी सी रिव्यू की मेरे वीडियो को लाइक कर दिया करिये चैनल को सब्सक्राइब ऑ डिस्प्राइब कर दिया करिये यार हम लोग इतनी मेहनत करते हैं आप इस सबसे जैन्वन और सबसे फास्ट बाइव लेकर कर आते हैं इतना काम तो बनता ही है ना चलिए का मुँतोर्ड जवाब दिया था जो पाकिस्तान था वो इंडिया के कच रीजन में पूरा-ख़-पूरा कबजा कर ले चाहता था इस वजह से पाकिस्तान ने इंडिया का जो भुजि रीजन है sudah इसके एयर स्कीप को बरबाद कर दिया था अब इंडिया का एस झृब बरबाद हो चुका है वहीं पे इंडिया के गच्छ रीजन में पाकिस्तान कबशा करने वाला है तो क्या होगा स्कॉडरन लीडर विजय क्या करेंगे इस situation में और कैसे इंडिया को बचाएंगे इस बहतरीन सी condition में इवें जब वाला scene आता है इस movie में स्कॉडरन लीडर विजय जो वहां की local लड़कियां होती है महिलाय होती है उनसे मिल करके जो air strip है उसमें काम करते हैं और उसको repair करते हैं और उसके बाद में जो काम होता है ending तक हम लोग सर्च में suspense के साथ बंद जाते हैं कि अब क्या होगा क्या विजय कामियाब होगा क्या land होगा अब हमारा जो aeroplane है वो वापस कैसे land होगा क्या होगा मतलब literally movie इतनी बहतरी तरीके से लिखी गए जो suspense है वो हमारे साल बंधा रहता है और हम लोग उसमें खो गए होते हैं कि हम एक movie देख रहे हैं कि हम reality देख रहे हैं यहाँ पर इस movie का screenplay इतना तगड़ा है movie में India versus Pakistan भी है जो हमारी feelings को भी evoke करता है इंडिया में पूरा air force का system भी दिखाया गया है और इंडिया और पाकिस्तान का जो air का हमला है air force हमला है उसको भी बहुत अच्छे से explore किया गया है मुझे दी लगता आज से पहले मैंने Bollywood की कोई ऐसी movie देखी जिसमें दो देशों के air force के बीच में लडाई हो रही हो देन उसके बाद चीज़ें और भी जादा अच्छी हो जाती है इस movie में वो सब देख करके सच में मज़ा आता है और अगर हम लोग यहाँ पर बात करें direction point of view की तो literally आप movie में एक second के लिए भी बोर नहीं होते संजय दत का character है सुनाक्षी जी का character है इवन नोरा का भी character काफी अच्छी acting करता हुआ दिखाई रेता है क्योंकि direction इस तरीके से किया गया है इस movie का कि आप एक minute भी बोर नहीं होते इस movie से और last में खड़े होकर के सलामी भी देही देते हैं आप इतनी बहतरी movie है भुझ जिसको देखने के बाद में हमारे दिल में देश भक्ती की feeling वापस से जिन्दा हो जाती है और हमें वंदे मात्रम का नारा लगाने का मन करता है और ये movie इतनी जादा अच्छी है कि मैं इसकी तारीफों के पुल भी बांधने से पीछे नहीं हटूंगा इवन अगर हम music की बात करें तो music ठीक था मेरे को बहुत जादा पसंद नहीं आया बट एक दो गाने थे जो सच में काबिले तारीफ थे वहीं पे जो हमारे विजय का character है वो तो सच में दिल ले गया हम लोगों के हम कहीं से ये नहीं था कि कोई acting कर रहा है हम ऐसा लग रहा हम को कि सच में एक विजय को ही देक रहे हैं और यह एक सची घतना में अधारीत मुवी है मतलब इससा to story इवे मुवी फर यू आल जाकर के देख डालिये इस मुवी को पूरी फैमली के साथ देख सकते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली लास्नी बात करें मेरे रेटिंग की तो मेरी रेटिंग है भुझ द प्राइड ऑफ इंडिया के लिए 4.5 out of 5 की it's a must watch for you all जाये और भुझ को देख डालिये it's the best movie one of the best movie best me one of the best movie not best movie of the year but it's a great movie